गुड मॉर्निंग व्यूअर्स आप सब कैसे हैं? मैं बहुत अच्छा हूँ होप करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। हाजिर हूँ मैं अपने डॉग्स के साथ में और नए ब्लॉग के साथ में। मेरे साथ में है लियो और साथ में डेजी खड़ी हुई है और पीछे बैकग्राउंड में चिंकी मिंकी और बेला घूम रहे हैं। आइए आज डिस्कस करेंगे एक हेल्थ इशू के बारे में और डॉग्स के एक्टिविटी देखेंगे।
मेरे पास एक केस आया था जिसके अंदर फीमेल डॉग के थनों का साइज़ बड़ा हुआ था, उसके अंदर एक गांठ जैसी थी। ये गांठ कई तरह की हो सकती है। देखिए, ये गांठ या तो पेनफुल हो सकती है या इसके अंदर कोई पेन नहीं हो सकता। इसी से पता चलता है कि ये mastitis है या कोई ट्यूमर है। देखिए, अगर फीमेल को दर्द होगा तो वो टच नहीं करने देगी, इसमें लाली होगी, फीमेल बैठ नहीं पाएगी, उठ नहीं पाएगी, परेशान रहेगी। आज हम इसी टॉपिक पे कुछ मेडिसिन डिस्कस करेंगे। ये जो भी मेडिसिन मैं डिस्कस कर रहा हूँ, ये मेडिसिन मैं अपने डॉग्स पे यूज़ करता हूँ। लेकिन आप जब भी मेडिसिन यूज़ करें, किसी डॉक्टर और की सलाह और निगरानी के बिना ना करें, क्योंकि हो सकता है कि आप गलत डायग्नोज कर बैठे और मेडिसिन को गलत अमाउंट में दे बैठे। इससे होगा क्या, फ़ायदा कम और नुकसान ज़्यादा हो जाएगा। सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि थनों का सूज जाना, बड़ा हो जाना, लाल हो जाना और टच करने पे गर्म लगना। ऐसे केसेस में पेन बहुत ज़्यादा होता है तो बेलाडोना बहुत अच्छा काम करती है। अगर ऐसा हो कि थनों के अंदर गांठें बनने से दूधों के, दूध के अंदर छोटी-छोटी गांठें बन जाएं, पिन हेड की बराबर इतनी बड़ी-बड़ी गांठें बन जाएं, तो हम तीन मेडिसिन जो यूज़ करते हैं उसमें जो पहली मेडिसिन है सल्फ़र। देखिए, सल्फ़र जब भी दें आप तो इसे लगातार ना दें। थर्टी पोटेंसी में अगर आपको सल्फ़र देनी है तो हफ्ते में एक बार या दो हफ्ते में एक बार दे दीजिए। इसके अलावा ऐसी कंडीशन में जो दूसरी मेडिसिन हम यूज़ करते हैं वो है साइलेशिया। बहुत अच्छा काम करती है जिसके इसमें फोड़ेनुमा फॉर्मेशन हो जाए थनों के अंदर। तीसरी मेडिसिन है वो है कार्बोवेज। देखिए, ये तीनों मेडिसिन का कॉम्बिनेशन हम यूजुअली देते हैं जब थनों के अंदर छोटे-छोटे फुटके जैसे पड़ जाए, सल्फर, साइलेशिया एंड कार्बोवेज। देखिए, अगर mastitis की शुरुआत है और बहुत ज़्यादा लाली नहीं है, बहुत ज़्यादा पेन नहीं है, लेकिन हाँ साइज़ बड़ा हो गया है, गांठें बन रही हैं, तो ऐसे केसेस में हम जो दूसरा कॉम्बिनेशन देते हैं वो है बेलाडोना, जिसे हमने पहले ही डिस्कस किया है। ये पेन के अंदर और लाली के अंदर, इस तरह की प्रॉब्लम्स के अंदर बहुत अच्छा पेन किलर है। और जो दूसरी मेडिसिन है जो हम इस केस में यूज़ करते हैं वो है अर्टिका ओरान। ये मेडिसिन हम थर्टी पोटेंसी में देते हैं, बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट है। इसके साथ में हम जो तीसरी मेडिसिन देते हैं वो है ब्रायोनिया।
ब्रायनिया भी ऐसे केसेस में बहुत अच्छा काम करती है जहाँ पे mastitis की अर्ली डेवलपमेंट हो। तो हम जैसे पहले डिस्कस कर चुके हैं कि mastitis की अर्ली स्टेज की डेवलपमेंट के अंदर जो तीन मेडिसिन का कोर्स सबसे अच्छा काम करता है, उसमें सबसे पहली मेडिसिन है बेलाडोना। आप देख रहे हैं थनों के अंदर किस तरह से लाली आ रही है, यही सिम्टम्स हैं बेलाडोना की यूज़ के। लाली होना, दर्द होना, चुभन होना, इस तरह की दिक्कत के अंदर जो तीन मेडिसिन यूज़ कर, करते हैं हम लोग, वो है बेलाडोना, अर्टिका उरान और ब्रायनिया। ये तीन मेडिसिन दीजिए और आप देखेंगे बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। देखिए होता क्या है कि इसके अंदर इस तरह से फोड़ा नुमा बन जाता है और इसमें से पतला सा पानी पीप जैसा निकलना शुरू हो जाता है। ऐसे केसेस में हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, फोड़ों के अंदर भी काम करती है और ऐसे केस में भी बहुत अच्छी काम करती है हेपासल्फ। हेपासल्फ 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में, ये दोनों पोटेंसी आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। हेपासल्फ को आप साइलिशिया के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। इन दोनों मेडिसिन को आप लगातार चला सकते हैं, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अगर इसमें एक तरीके से ट्यूमर फॉर्मेशन शुरू हो जाए और गांठें बननी शुरू हो जाए तो जो सबसे अच्छी रेमेडी है जिसके, जिससे हम ट्यूमर के ट्रीटमेंट को स्टार्ट करते हैं वो है फाइटोलेका। फाइटोलेका 30 पोटेंसी में ऐसे केसेस में जहाँ पे गांठें बननी शुरू हो गई हो मेमोरी ग्लैंड के अंदर या ट्यूमर हो गया हो, बहुत अच्छा काम करती है और ये सबसे पहले दी जाती है। अगर मेमोरी ग्लैंड के अंदर पानी जैसा भर जाए, ऐसा होता है ना जब मधुमक्खी के काटने के बाद में सूजन आ जाती है, पानी भर जाता है, तो इसीलिए एपिस्मेल जो मधुमक्खी के जहर से बनी हुई मेडिसिन है वो यूज़ की जाती है जहाँ पे ऐसे सिम्टम्स होते हैं, चुभने वाला दर्द, पानी भरा हुआ ऐसे स्वेलिंग हो जाए जैसे मधुमक्खी के काटने पे कभी-कभी हो जाती है, ऐसे केसेस में एपिस्मेल बहुत अच्छा काम करती है। बॉडी के लेफ़्ट साइड में अगर फीमेल के इरप्शंस होनी शुरू हो जाए, छोटी-छोटी गांठें बने और वो ऐसे बड़ी छोटी-छोटी गांठें बन के उसमें फूटनी शुरू हो जाए, तो ब्रोमियम 30 बहुत अच्छा काम करती है। इस पर आपको सिम्टम्स देखने हैं। नोडुलर इरप्शंस अगर लेफ़्ट साइड की बॉडी के लेफ़्ट साइड में हो रही है फीमेल के, तो ब्रोमियम 30 बहुत अच्छा काम करती है, इसलिए ये हेड मेडिसिन है ऐसे केसेस के अंदर। एक और बहुत अच्छा बिल्कुल यूनिक सिम्टम्स है जो बिल्कुल अलग करती है बाकी सिम्टम्स से, एक है कॉन्स्टिपेशन। कॉन्स्टिपेशन के साथ में अगर उसके थनों के अंदर पत्थर जैसे गांठें बननी शुरू हो जाए तो प्लम्बम, प्लम्बम आयोड ये मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। याद रखिएगा कॉन्स्टिपेशन भी रहता हो और साथ में गांठें बन रही हों मेमोरी ग्लैंड के अंदर, थनों के अंदर, तो प्लम्बम मेड, प्लम्बम आयोड 30 देना चाहिए।
कभी-कभी ऐसा होता है कि ये गांठें कैंसर का रूप धारण कर लेती हैं और आपको लग जाए पता कि हाँ ये गांठें आगे चल के कैंसर हो सकती हैं। ऐसे केस में कार्सिनोसिन मेडिसिन 200 पोटेंसी में ये मेडिसिन कैंसर वाले केसेस में बहुत अच्छा काम करती है, ये हमें देनी चाहिए। सूडो प्रेगनेंसी के अंदर भी दिक्कत क्या आती है कि थनों के अंदर सूजन आ जाती है, बड़े हो जाते हैं थन। अक्सर लोग पूछते हैं मैसेज करके थनों को दिखा के, सर ये देखकर ऐसा लगता है कि फीमेल प्रेग्नेंट होगी। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि सूडो प्रेगनेंसी के अंदर हार्मोन्स मतलब बैलेंस नहीं रह पाते, इसकी वजह से भी इस तरह की दिक्कत आती है। तो पल्सेटिला बहुत अच्छा काम करती है हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए, ये सूडो प्रेगनेंसी में बहुत अच्छा काम करती है। उसके अलावा अगर बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो इन्फेक्शन की वजह से, डॉग परेशान हो और, और उसको चैन ना आ रहा हो, ऐसे केसेस में बेलाडोना तो काम करती ही है। उसके साथ में जो दूसरी मेडिसिन काम करती है वो है कैमोमिला। कैमोमिला आप 30 पोटेंसी में दे सकते हैं और ये आप दिन में तीन से चार बार आस, आसानी से रिपीट कर सकते हैं, बहुत अच्छा काम करती है।
होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। हमारे इस चैनल पे 700 से ज़्यादा वीडियोस है, जिसमें मैक्सिमम वीडियोस डॉग की ब्रीड्स के ऊपर और हेल्थ के ऊपर है। अगर आप हमसे जुड़े रहेंगे तो आपको अपने डॉग्स की हेल्थ के बारे में इतनी जानकारी मिल जाएगी कि मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। Thank you for watching us, have a good day.